हाट अटैक देश की बड़ी समस्या बन गया है वचों से लेकर बूढ़े तक इसका शिकार हो रही है वजो है खराब लाइफस्टाइल और खराब डाइट जंक फूड का ज्यादा कंजप्शन कुछ चुने हुए मामले हैं जिनमें जेनिटिकली हाट के तकलीफ होती है लेकि लोगों के जानकारी नहीं होती है कि ैसे स्थिती में क्या किया जाए कश्मीर में काड़ा केरश से मड़ा की कि जाएग ने गई हेल्प फाउंडेशन जनके ने गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी रेनावरिश्वी नगर के सहयोग से वहां पर जागरूपत अभियान चलाया अब सवाल यह है कि हेल्प फाउंडेशन जनके ने धार्मिक स्थालू पर ही जानकारी क्यों दी और यह मुहिम वहां पर भीड देखी जाती है इतनी बड़ी भीड के कारण भक्तों में सीने में दर्द और दिल से जुड़ी इस समस्याएं उन्हें होती है और इसका खत्रा बढ़ जाता है कश्मीर में सीपिया ट्रेनिंग का यह कारेकरण में से लिए शुरू किया गया ताकि लोग मेरिकल इमर् से कैसे प्रदिक्रिया दी जाएं सुनिए इस पर वहां के हेल्प फाउंडेशन के डॉक्टर्स ने क्या कहा और विशेशक्यों ने क्या कहा जैसे कि आपने खुद कहा है कि हम बाकी एक्ट्विटिंग के साथ आम तो जुड़े रहते हैं आज आज आपने नया देखा है ल से किसे में आम तोर कैजविलटीज होती है जैसे कि हम बौल ज़से एक्सिडेंट रहता है या कई पर हार्ट अटक्स होते हैं काडिक आरेस्ट होता है तो इस सिर्फ में हमने एक पहल की है कि हम लोगों को अबर करें और ए वने के साथ-साथ, हमको एक पर्टिक्र ट्रैनिं देखिए, CPR trainings तो बहुत important है, आप जानते हो कि हमारे JNK में कि कितने ज़्यादा cardiac arrest cases हो रहे हैं, young से young लोग के cardiac arrest हो रहे हैं, so this organization has already started कि हम massive trainings कर पाए, massive CPR trainings कर रहे हैं, so everybody gets trained in these things, हम trainers भी बना रहे हैं, और यह training इसलिए important है कि at least hospital पहुचने तक अगर हम CPR effectively होता है और AAD अच्छी तरह यूज़ करते हैं, तो हम कई लोगों की जानबा सकते हैं, ऐसे ही health की tips के लिए, health की जानकारी के लिए और lifestyle से जुड़ी खबरों के लिए और बाकि सभी जानकारी के लिए जुड़े रहे हैं, और देखते रहे हैं, लोग मत हिंदी!